Hi everyone, welcome to my cooking blog. आज मैं बनाने वाली हूँ चाशनी वाला रस भरा मालपुआ, वो भी रबड़ी के साथ, जिसका स्वाद आप भूल नहीं पाएंगे। तो चलिए फटाफट बनाते हैं रबड़ी मालपुआ। मालपुए के लिए सबसे पहले हमें रबड़ी बनाकर तैयार करना है और रबड़ी बनाने के लिए हमें चाहिए दूध। मैंने यहाँ पर 1 लीटर दूध गर्म होने के लिए चढ़ाया है। वैसे तो मैंने इसे पहले से ही उबाल के रखा था क्योंकि ये गाय का दूध है। मैं गाय के दूध से रबड़ी बना रही हूँ। अगर आप चाहें तो अपनी पसंद से कोई भी दूध, पैकेट का भी दूध आप इस्तेमाल कर सकते हैं। गैस का फ्लेम तेज रख के मैं इसे लगातार चला रही हूँ जब तक कि दूध सूख कर आधा ना हो जाए। हमें इसे पकाना है। यहाँ पर मैं वीडियो को थोड़ा सा स्पीड करके दिखा रही हूँ ताकि ये वीडियो बहुत लंबा ना हो जाए, पर आपको ये रबड़ी बनाने में तकरीबन 15 मिनट का समय लगेगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर रबड़ी में थोड़ा सा दूध रह गया है, तो थोड़ा सा और पकाऊंगी मैं। बहुत ज़्यादा इसे गाढ़ा नहीं करूँगी क्योंकि हमें इससे मालपुए का बैटर तैयार करना है, तो इससे ज़्यादा हम इसे गाढ़ा नहीं करेंगे। तो यहाँ पर हमारी रबड़ी बनकर तैयार है और अब मैं गैस बंद करके इसे ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दूंगी। फ्रिज में रखने से देखिए रबड़ी कितनी गाढ़ी हो गई है। तो अब मैं इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दूंगी और इसमें से थोड़ी सी रबड़ी मैं बचा कर रख लूँगी गार्निशिंग के लिए। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी रबड़ी बचा ली है गार्निशिंग के लिए। तो चलिए अब बनाकर तैयार करते हैं मालपुआ के लिए बैटर। तो इसी रबड़ी में मैं डाल रही हूँ 2 चम्मच सूजी। सूजी डालने के बाद अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ 1 कप गेहूं का आटा। तो 2-2 चम्मच करके आटा मैं डालती जा रही हूँ और मिक्स करती जा रही हूँ। इससे लम्स नहीं पड़ेंगे क्योंकि हमें एकदम स्मूथ बैटर चाहिए। तो मैं थोड़ा थोड़ा आटा मिलाती जा रही हूँ और इसे मिक्स करती जा रही हूँ। जैसे जैसे मैं इसमें आटा मिलाती जा रही हूँ बैटर थोड़ा सा गाढ़ा होता जा रहा है। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा कप दूध, जिसे मैं थोड़ा थोड़ा करके आटे के साथ ही मिलाती जाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने 1 कप आटा पूरा यूज़ कर लिया है और अब इसमें मैं मिला रही हूँ 1 चम्मच मैदा और बारीक कुटी हुई इलायची, और जो आधा कप मैंने दूध लिया था वो भी मैं पूरा इस्तेमाल कर लूँगी।
तो यहाँ पर मैंने पुए का बैटर बनाकर तैयार कर लिया है और अब इसके लिए मैं चाशनी बनाऊंगी। जब तक चाशनी बनता है मैं इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ दूंगी। चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन में 1 कप चीनी और 1.5 कप पानी डाला है। तो चाशनी हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ी या तार वाली नहीं बनानी है। जैसे ही चीनी मेल्ट हो जाए, थोड़ा सा चिपचिपा सा हो जाए चाशनी, वैसा ही हमें बनाना है। चीनी घुल गई है, पानी में उबाल आने लगा है। तो अब इसमें मैं मिला रही हूँ इलायची, केसर के धागे, ताकि एक अच्छा सा कलर आ जाए। और बस देखिए चाशनी हमारी तैयार है। 5 मिनट इसे उबालने के बाद ये देखिए इतना चिपचिपा ही हमें चाशनी चाहिए। तो चाशनी हमारी तैयार है। गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे साइड में रख लेते हैं। तो चलिए अब हम पुए बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो चलिए पुए का बैटर हम देख लेते हैं। तो एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है इसकी, ऐसी ही पोरिंग होनी चाहिए। तेल भी मैंने गरम करने के लिए रख दिया है। तो बस एक एक स्कूप मैं डाल रही हूँ। बहुत बड़े पुए में नहीं बना रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग साइज रख सकते हैं। दोनों तरफ से भूरा रंग आने तक हमें इसे तलना है। गरम तेल इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ ताकि ऊपर का हिस्सा पलटते समय पक जाए। और बहुत ही मध्यम आंच में हमें इसे पकाना है ताकि पुए अंदर तक पक जाए। तो चलिए पलट लेते हैं इसे। देखिए कितना खूबसूरत सा कलर आया है और ये बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। चाशनी में जाने के बाद ये और भी सॉफ्ट हो जाएंगे, एकदम मुंह में घुल जाएंगे। तो दोनों तरफ से मैंने इसे अच्छे से तल लिया है। तो चलिए अब इसे निकाल लेते हैं। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरी रेसिपी देख रहे हैं और आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आती है तो इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। कितने परफेक्ट बनकर तैयार हुए हैं आप देख सकते हैं। तो बस अब इसे हम तेल से निकालकर सीधा चाशनी में डालेंगे। ध्यान रहे कि चाशनी हमारी हल्की सी गर्म होनी चाहिए और अच्छे से इसे हम चाशनी में डुबो देंगे। जब तक कि हमारा सेकंड बैच तैयार होगा पुए का, तब तक हम इसे चाशनी में रहने देंगे।
तो अब हम इसे निकाल रहे हैं। तो अब एक एक करके चाशनी से इसे निकालते जाएं, बहुत देर से चाशनी में ना छोड़ें। तो इसी तरीके से मैं सारे पुओं को छानती जाऊंगी और चाशनी में इसे भिगोती जाऊंगी। देखिए ये कितने परफेक्ट बने हैं। तो चलिए अब इसे हम गार्निश कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक प्लेट पे मैं धीरे धीरे करके सारे पुए रख रही हूँ और ऊपर से मैं डाल रही हूँ गार्निश करने के लिए जो रबड़ी हमने बचाई थी वो। रबड़ी में मैंने चीनी ऐड नहीं किया था, आप चाहे तो इसमें चीनी ऐड करके थोड़ी देर और गैस पर पका सकते हैं। रबड़ी के बाद अब इसमें मैं फाइन चॉप किया हुआ पिस्ता डाल रही हूँ। तो देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है देखने में, उतना ही टेस्टी है खाने में। तो ये थी आज की रबड़ी मालपुए की रेसिपी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ कुछ नई बातों के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और मेरी वीडियोस देखते रहिए।